राग पूर्वी राग पूर्वी की उत्पत्ती पूर्वी थाट से ही हुई है अतह इस राग को पूर्वी थाट का आश्रय राग कहा जाता है इस राग में रिशब और धैवत यानी रे और ध़ ये दोनु स्वर कोमल प्रयोग किये जाते हैं तथा दोनों मध्यम यानि शुद्ध म और तीवर्म प्रयोग किया जाते हैं इसके आरुहों में हमेशा तीवर्मध्यम यानि तीवर्म प्रयोग किया जाता है तथा अवरुहों में दोनों मध्यम यानि शुद्ध म और तीवर्म प्रयोग किया जाते हैं इस राक के आरुहों और अवरुहों में साथ साथ स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राक के जाती संपून संपून है इस राग का वादिस्वर गंधार अर्थात गहे और समवादिस्वर निशाद अर्थात नी है इस राग का गायन समय दिन का अंतिम प्रहर है यह गंभीर प्रकृति का राग है इसकी चलन अधिकतर मंद्र सब्तक और मद्ध्य सब्तक में होती है राग पूर्वी के आरोह, अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह और अब सुनिए आवरोह इस राग की पकड इस प्रकार है नी सारे गार मार गार मार गार गार रे सार अब प्रस्तुत है राग पूर्वी की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्यलय में निबद्ध है इसमें सोलह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई नीरे गारे गापार पापा पाधा मापा मगा मगा मारे गामा गागा मारे गामा गारे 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 ग अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा झाल सीरोद्टा का अंतर जे इस स्वर्मालिका अंतरा आंतरम ग्रस्तु थे इस सब्सक्तों कानी ह invoice अभी आपने सुनी राग पूर्वी की स्वर्मालिका अब सुनी इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल हैं सदा ही सत्य वचन हम बोलें पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई सदा ही सत्य वचन हम बोले सदा ही सत्य वचन हम बोलें दूरा सत्य वचन से होले दूरा सत्य वचन से होले सदा ही सत्य वचन हम बोले सदा ही सत्य अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा सदा चार के पथ पर चल कर सदा चार के पथ पर चल कर जीवन के आधर्ष तंजोदे जीवन के आधर्ष संजोदे सदा ही सत्य वचन हम बोले सदा ही सत्य अभी आपने सुनी राग पूर्वी की स्वर्मालिका और साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना सुनी इस सुनी परता ही है रागरेस बरिजे